हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 22 अप्रैल 2019 और यह हमारी 133वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके क्वेश्चन का आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, इसे आप टिक करके आंसर दें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में बेंजामिन नेतन्याहू किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है इजराइल। हाल ही में बेंजामिन नेतन्याहू इजराइल के प्रधानमंत्री बने हैं। ये पांचवी बार इजराइल की सरकार बनाने की स्थिति में है। इजराइल के राष्ट्रपति रेउवेन रिवलिन ने बेंजामिन को सरकार बनाने आमंत्रित किया है। दोस्तों, अब बात आई है इजराइल की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह इजराइल को दर्शाती है। इजराइल की राजधानी है जेरूसलम और इजराइल की करेंसी है न्यू सीकिल। इजराइल के राष्ट्रपति हैं रिउवेन रिवलिन और इजराइल के प्रधानमंत्री यही बने हैं बेंजामिन नेतन्याहू। तो दोस्तों, इतना आपको इजराइल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत की कौन सी सेना और भारतीय तटरक्षक बल के साथ मिलकर सी विजिल 2019 का आयोजन किया है? जिसका सही ऑप्शन है भारतीय नौसेना। हाल ही में भारतीय नौसेना और भारतीय तटरक्षक बल मिलकर सी विजिल 2019 का आयोजन करेंगे। दोस्तों, इसका आयोजन 22 और 23 अप्रैल 2019 को किया जाएगा। इस अभ्यास के तहत 7516.6 किलोमीटर तटीय सीमा और विशिष्ट क्षेत्र को कवर किया जाएगा। इसका उद्देश्य 26/11 जैसे हमलों को रोकने के लिए सुरक्षा व्यवस्था को पुख्ता करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय फ्लीट रिव्यू 2019 में कौन से दो भारतीय पोत हिस्सा लेंगे? तो इसका सही ऑप्शन है आईएनएस कलकत्ता और आईएनएस शक्ति। ये दोनों युद्धपोत अंतर्राष्ट्रीय फ्लीट रिव्यू 2019 में हिस्सा लेंगे। यह अंतर्राष्ट्रीय फ्लीट रिव्यू 2019 में यह भारतीय नौसैनिक अपनी क्षमता का प्रदर्शन करेंगे। दोस्तों, इसका आयोजन चीन में किया जा रहा है और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग इसमें मुख्य अतिथि होंगे। यह अंतर्राष्ट्रीय फ्लीट रिव्यू 2019 में नौसेना पोत, एयरक्राफ्ट और पनडुब्बियों की एक परेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस शहर में पहले मंदिर का शिलान्यास किया गया है? जिसका सही ऑप्शन है अबू धाबी। हाल ही में अबू धाबी में पहले मंदिर का शिलान्यास किया गया है। इस मंदिर को BAPS Swami Narayan संस्था ने इसका शिलान्यास कराया है। इस शिलान्यास में भारत के यूएई में राजदूत नवदीप सूरी ने शामिल हुए थे। दोस्तों, अब बात आई है यूएई की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। इसका फुल फॉर्म यूनाइटेड अरब अमीरात होता है। यूएई की राजधानी है अबू धाबी। यूएई की करेंसी है दिरहम और यूएई के राष्ट्रपति हैं खलीफा बिन जायद अल नहयान। तो दोस्तों, इतना आपको यूएई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया का सबसे बड़ा 130 मेगावाट क्षमता वाला सोलर प्लांट कहाँ लगाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है नीमच। नीमच में एशिया का सबसे बड़ा 130 मेगावाट क्षमता वाला सोलर प्लांट लगाया गया है। इसे यह दर्जा 2014 में दिया गया था। Madhya Pradesh का 12% सौर ऊर्जा उत्पादन अकेला नीमच जिला में होता है। हाल ही में नीमच जिले सिंगरौली में 450 मेगावाट क्षमता वाले प्लांट भी लगाया जा रहा है। दोस्तों, ये 2021 तक बनकर तैयार हो जाएगा। इससे प्रदेश में नीमच से उत्पादित सौर ऊर्जा का 20% हिस्सा बढ़ जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है नीमच की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको नीमच जिले के बारे में बता दें। यह उज्जैन संभाग का एक जिला है और सीआरपीएफ की जन्म स्थली के रूप में जाना जाता है। आंखों की दान की राजधानी भी कहा जाता है। झांतला, जो Madhya Pradesh की पहली ग्राम पंचायत है, वह नीमच में ही स्थित है। अफीम का उत्पादन भी सर्वाधिक नीमच में ही किया जाता है। तो दोस्तों, इतना आपको नीमच जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस भारतीय महिला खिलाड़ी ने 100 मीटर रेस 11.28 सेकंड में पूरी की है? तो इसका सही ऑप्शन है दुती चंद्र। हाल ही में दुती चंद्र ने 100 मीटर रेस 11.28 सेकंड में पूरी की है। हाल ही में इन्होंने एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में यह रिकॉर्ड बनाया है। इन्होंने खुद का बनाया रिकॉर्ड तोड़ा है। पहले इन्होंने ग्यारह दशमलव उनतीस सेकंड में 100 मीटर रेस में रिकॉर्ड बनाया था, जो हाल ही में इन्होंने ग्यारह दशमलव दो आठ सेकंड में पूरी की है। दोस्तों, ये भारतीय स्प्रिंटर हैं, तो इतना आपको दुती चंद्र के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh में मंगलनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है उज्जैन। उज्जैन में मंगलनाथ मंदिर स्थित है। इस मंदिर में हाल ही में प्रशासनिक भवन और हॉल बनाया जाएगा। दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि हम जिन छोटे-छोटे क्वेश्चंस को छोड़ देते हैं एग्जाम में वही पूछे जाते हैं, तो इस लिहाज से ये मंगलनाथ मंदिर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों, अब बात आई है उज्जैन की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट उज्जैन के बारे में बता दें। भरथरी की गुफाएं उज्जैन में स्थित है। जंतर मंतर जो राजा जयसिंह ने बनवाया था, यह उज्जैन में स्थित है। महाकालेश्वर मंदिर यह उज्जैन में स्थित है और यहाँ पर 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग स्थित है। दोस्तों, सागर झील में न्याय स्थल बनाया गया है और शून्य का प्रथम बार उपयोग उज्जैन में ही किया गया था।
हाल ही में आई रिपोर्ट अनुसार कौन सी त्रासदी सदी की सबसे बड़ी घटना है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल गैस कांड। यह त्रासदी इस सदी की सबसे बड़ी घटना है। यह रिपोर्ट संयुक्त राष्ट्र के अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन द्वारा जारी की गई है और कहा गया है कि इस कांड से आसपास रहने वाले 6 लाख लोग प्रभावित हुए हैं। भोपाल में 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसमें लगभग 15,000 लोगों की मौत हो गई थी और जिनकी जान बच गई थी वो इस गैस के कारण आज भी श्वसन संबंधी बीमारियों से जूझ रहे हैं। यह त्रासदी 1919 के बाद सबसे बड़ी औद्योगिक घटना है। तो दोस्तों इतना आपको भोपाल गैस कांड के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जहाज का पदार्पण भारतीय नौसेना ने किया है? जिसका सही ऑप्शन है इम्फाल। हाल ही में इम्फाल जहाज का पदार्पण भारतीय नौसेना ने किया है। यह जहाज रडार की पकड़ से दूर रहती है, साथ ही यह बेहतर सर्वाइवल, समुद्र पर नजर रखने, चुपके से वार करने जैसी खासियतों से लैस है। यह मल्टीपल हेलीकॉप्टर साथ ले जा सकती है। इसे 2021 में भारतीय सेना में पूरी तरह से शामिल कर लिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भोपाल डीआरएम कौन बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है उदय बोरवणकर। उदय बोरवणकर भोपाल के नए डीआरएम बने हैं। ये कटनी में पदस्थ थे। अभी हाल ही में मंत्रालय ने ट्रांसफर भोपाल किया है और ये यहाँ शोभन चौधरी की जगह लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस शहर में फाइन आर्ट एग्जीबिशन शुरू हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। हाल ही में इंदौर में फाइन आर्ट एग्जीबिशन शुरू हुआ है। इस एग्जीबिशन में इंटरनेशनल फाइन आर्ट एकेडमी के स्टूडेंट हिस्सा लेंगे। दोस्तों अब बात आई है इंदौर की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको इंदौर के बारे में बता दें। राज्य की व्यावसायिक राजधानी मिनी मुंबई, इंद्रपुर, अहिल्याबाई नगरी आदि के नाम से इंदौर को जाना जाता है। इसकी प्रमुख नदियां हैं क्षिप्रा और खान। देश का ऐसा एकमात्र शहर है जहां आईआईएम 2003 में और आईआईटी 2008 में स्थापित की गई थी। देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय प्रदेश की सबसे बड़ी विश्वविद्यालय है। रालामंडल वन्यजीव अभ्यारण्य इंदौर में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मैगी अमृतराज का निधन हुआ, इन्हें किस नाम से जाना जाता था? तो इसका सही ऑप्शन है टेनिस सुपर मॉम। मैगी अमृतराज को टेनिस सुपर मॉम के नाम से जाना जाता था। ये पूर्व डेविस कप विजेता विजय अमृतराज, आनंद अमृतराज और अशोक अमृतराज की मां हैं। इन्होंने 1985 में ब्रिटानिया अमृतराज टेनिस एकेडमी की स्थापना की थी। दोस्तों इनके परिवार को भारत की टेनिस की पहली फैमिली के नाम से जाना जाता है। इनकी एकेडमी से निकले लिएंडर पेस और सोमदेव देववर्मन जैसे खिलाड़ी हैं।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों हमारी एक और सीरीज जिसमें हम MadhyaPradesh के 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ओल्ड पेपर सहित फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो आदि के क्वेश्चन लेते हैं, तो आपको ये वीडियो बहुत गौर से देखना चाहिए। इसका तीसरा पार्ट हाल ही में रिलीज हो चुका है, तो आप जाकर इस वीडियो को देखिए। तो आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।